राधे कृष्णा फ्रेंड्स, मैं पायल आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे channel Daily Cooking With Payal में। गाइस, आज हम बनाने वाले हैं Ganesh Chaturthi special modak की रेसिपी, जिसे हमने बिना मोल्ड्स के बनाया है। आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर और हमारा बढ़िया सा modak बनकर के तैयार हुआ है। मात्र दो सामान से ही हमने इसे बना करके तैयार किया है और ज़्यादा हमें ना ही इसमें मेहनत करनी पड़ती है, ना ही खर्चा करना पड़ता है और बहुत ही आसान रेसिपी है। इसलिए जल्दी से वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत ही आसान रेसिपी है। यहाँ पे हमारे दो इंग्रेडिएंट्स हैं, नारियल का बुरादा और है हमारा कंडेंस्ड मिल्क। एक कटोरी नारियल के बुरादे में आधी कटोरी कंडेंस्ड मिल्क हमने यहाँ पे डाला है। वैसे ये दोनों ही चीज़ें मैंने घर में ही तैयार की हैं। यहाँ पे नारियल का बुरादा मेरे पास नहीं था, तो मैंने यहाँ पे जो हमारा सूखा नारियल होता है ना, उसका स्किन हल्का सा उतार करके उसको इस तरह से मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। और ये जो कंडेंस्ड मिल्क है ये भी मैंने घर में बनाया है। मिनट पाँच मिनट में बन करके तैयार हो जाता है। कैसे बनाया है ये मैं आपको अपनी आने वाली वीडियो में शेयर कर दूंगी, इसलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप इसे बना करके रख लीजिए, कई दिनों तक आप इसे फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। बस हमने इसका एक डो तैयार कर लिया है। आप चाहें तो इलायची पाउडर इसमें डाल सकते हैं या फिर गुलाब जल भी डाल सकते हैं। इस तरह से ये देखिए बराबर साइज़ की बोल्स में डिवाइड कर लिया है। अब हम यहाँ पे अगर आपके यहाँ मोल्ड है तो आप उसमें बना लें। मेरे पास मोल्ड्स नहीं थे तो मैं इस तरह से इसे हाथों से ही शेप दूंगी। ये देखिए आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने जो बॉल थी उसके ऊपर पॉइंट की तरह बना लिया है। और टूथपिक की हेल्प से आप यहाँ पे तो फॉक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉक की हेल्प से भी हम बहुत ही आसानी से इसके ऊपर इस तरह से ये देखिए प्रिंट हम यहाँ पे दे सकते हैं। इस तरह से हमारा बहुत ही सुंदर सा modak बिना मोल्ड के बन करके हो जाता है तैयार। आप देख सकते हैं ना ही हमने बहुत कम खर्चा किया है और बहुत ही कम सामान से हमने बना करके किया है इसे तैयार। अब यहाँ पे मैं इसकी गार्निश कर दूंगी। इसके लिए मैंने कुछ धागे केसर के भिगो के रखे थे। अगर आपके पास केसर ना हो तो आप यहाँ पे येलो कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये धागे पूरी तरह से घुले नहीं थे तो मैंने देखी इसी से इसकी गार्निश कर दी। आप यहाँ पे अपने पसंद की किसी भी चीज़ से गार्निश कर सकते हैं या फिर इसी तरह भी सर्व कर सकते हैं। भगवान तो भाव के भूखे होते हैं, उन्हें तो सिर्फ भाव ही पसंद आता है। यहाँ पे आपका केसर का धागा हो या नहीं, उन्हें इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस आप प्यार से इसे बनाइए और उन्हें भोग लगाइए, उन्हें बेहद ही पसंद आएगा। सो गाइस, कैसी लगी ये रेसिपी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप भी इसे ज़रूर बनाइएगा, भगवान को ज़रूर पसंद आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।